जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, Indian Agri Point के एक और नए वीडियो के साथ मैं Akshay Vadje आप सबका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, अगर आपकी फसल में माइट्स का अटैक हो जाए तो उसको शुरुआती अवस्था में ही पहचान करके कंट्रोल करना काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। यदि आपने उसे नज़रअंदाज कर दिया तो दोस्तों ये माइट एक ऐसा कीट है जो कि सिर्फ एक ही हफ्ते में आपकी पूरी अच्छी भली फसल, फूली फली फसल को नष्ट करने की क्षमता रखता है। तो इसी वजह से शुरुआती अवस्था में ही आपको अगर इसके थोड़े बहुत अटैक आपको देखने को मिले तो उस सिचुएशन में उसको कंट्रोल करना काफ़ी ज़रूरी होता है। तो उसके लिए एक अच्छा सा मकड़ीनाशक आपको यूज़ करना होता है। तो आज के वीडियो में एक ऐसे ही मकड़ीनाशक Abacin के बारे में जानकारी हम लेने वाले हैं। तो हमेशा की तरह पूरी डिटेल जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने वाली है। यदि आपको हमारे इस चैनल के माध्यम से कोई प्रैक्टिकली फ़ायदा मिलता है, कोई प्रैक्टिकली आपको बेनिफिट्स आपकी फसल में होता है तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा किसान साथियों तक हमारे चैनल शेयर करिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो को। तो दोस्तों, सबसे पहले हम Abacin इन टेक्निकल के बारे में जानते हैं। तो Abacin ये क्रिस्टल कंपनी का प्रोडक्ट है। तो इसमें जो टेक्निकल आता है अबामेक्टिन एक दशमलव नौ परसेंट इसी फॉर्मुलेशन में आपको ये दवा देखने को मिल जाती है। तो इसी का मतलब क्या होता है कि तरल रूप में ये जो अबामेक्टिन टेक्निकल है आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों, अबामेक्टिन ये जो टेक्निकल है ग्रुप छः नंबर का आता है। यह एक बहुआयामी मकड़ीनाशक होने के साथ साथ कीटनाशक भी है, यानी मकड़ियों को भी कंट्रोल करता है। देखिए, मकड़ियों की 6000 से भी ज़्यादा प्रजातियाँ पाई जाती है। उनमें से कुछ एग्रीकल्चर के लिए बहुत ही घातक होती है। अगर उनका अटैक हमारी फसल में हो जाए तो कुछ दिनों में ये हमारी पूरी फसल को बर्बाद कर देते हैं, तो उनको भी ये कंट्रोल करता है। और उसके साथ दोस्तों ये कीटनाशक भी है, यानी ये कीटों के ऊपर भी काम करता है। तो दोनों दोनों ही तरफ से आपको फ़ायदा मिलता है। मकड़ियों भी कंट्रोल होती है और कीट भी अच्छी तरीके से कंट्रोल होते हैं। तो कौन कौन से कीटों और कौन कौन से मकड़ियों के ऊपर काम करता है ये आगे चल के हम बात करेंगे। फिलहाल हम ये जानते हैं कि ये जो मकड़ियाँ होती है किस प्रकार से हमारी फसल को डैमेज करती है और ये जो टेक्निकल है अबामेक्टिन किस प्रकार से उनके ऊपर काम करता है, यानी बेसिकली मोड ऑफ एक्शन क्या है इस प्रोडक्ट की। तो दोस्तों देखिए, मकड़ियाँ क्या करती है, पत्तियों के पीछे भाग में रहना पसंद करती है और वहाँ पे रहकर वो क्या करती है, पत्तियों के अंदर से रस चूसने का काम करती है, यानी जो क्लोरोफिल होता है, हरित द्रव्य होता है, वो चूसने का काम करती है। और उनके अंदर जो वायरस होता है दोस्तों वो हमारी फसल के अंदर एंटर करता है, जिसके कारण हमारी फसल में जो पत्तियाँ होती है ऊपर की तरफ मुड़ने लगती है और हमारी फसल पीली पड़ने लगती है। फोटोसिंथेसिस यानी जो प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया होती है हमारी फसल में नहीं होती और इस प्रकार से प्रकाश संश्लेषण या प्रक्रिया न होने के कारण हमारी फसल की वहाँ पे मौत हो जाती है, पौधा मर जाता है। कुछ इस प्रकार से ये जो मकड़ियाँ और रस चूसक कीट यानी सकिंग पेस्ट हमारी फसल को नुकसान पहुंचाते हैं। लेकिन किस प्रकार से ये जो अबामेक्टिन टेक्निकल है उनको ऊपर हमें नियंत्रण देता है, तो अबामेक्टिन में आपको दो एक्शन देखने को मिल जाती है, एक कॉन्टैक्ट और दूसरी स्टमक पॉइजन एक्शन। तो कॉन्टैक्ट में क्या होता है दोस्तों, जब हम स्प्रे करते हैं तो स्प्रे के दौरान अगर मकड़ियाँ या फिर जो रस चूसक कीट होते हैं उसके संपर्क में आए तो ये कंट्रोल करता है। और स्टमक पॉइजन एक्शन का मतलब क्या होता है दोस्तों कि जब स्प्रे के दौरान या फिर स्प्रे के बाद माइट्स हो या फिर रसचूसक कीट हो, वो सकिंग का काम करते हैं। उनके सकिंग के द्वारा क्लोरोफिल के साथ ये टेक्निकल उनके पेट के अंदर जाता है और पेट के अंदर जाने के बाद उनकी जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम होती है, यानी जो तांत्रिका तंत्र होता है हिंदी में उसे कहते हैं, तो उनके ऊपर अटैक करके दो घंटे के अंदर अंदर ही उनको पैरालाइज बना देते हैं, जिनके कारण वो खाना पानी नहीं बना पाते और हमारी फसल में किसी भी प्रकार की सकिंग नहीं कर पाते। तो इस प्रकार से खाना पानी न मिलने की वजह से उनकी वहाँ पे मृत्यु हो जाती है। तो कुछ इस प्रकार से ये काम करता है। और हाँ, एक और इस कीटनाशक की सबसे महत्वपूर्ण बात आप कह सकते हो कि इसमें आपको ट्रांसलेमिनर एक्शन देखने को मिल जाती है। तो ट्रांसलेमिनर एक्शन का मतलब मैंने पिछले वाले जो भी वीडियो हमने बताए थे, जिस प्रोडक्ट में भी ट्रांसलेमिनर एक्शन थी, उन उन वीडियो में मैंने आपको बताया था, लेकिन फिर भी एक बार और इस वीडियो में मैं आपको बताता हूँ। देखिए, ट्रांसलेमिनर एक्शन क्या होती है कि जब हम स्प्रे करते हैं तो स्प्रे के दौरान हमारी ड्रॉपलेट्स होते हैं स्प्रे के, वो पत्ती की सिर्फ ऊपरी सरफेस में पड़ते हैं। तो ऐसे में जो पत्ती की पिछली भाग में छुपे हुए जो कीट होते हैं उनके ऊपर अच्छी तरीके से नियंत्रण नहीं मिल पाता। और मकड़ी एक ऐसा कीट है जो कि पत्ती की पिछली भाग में ही रहते हैं। ऐसे सिचुएशन में अगर उनके ऊपर कंट्रोल पाना है तो उन तक भी दवा पहुंचनी काफ़ी ज़रूरी है। तो ये जो ट्रांसलिमिनर एक्शन है वो बेसिकली यही काम करता है। क्या होता है, जब हम स्प्रे करते हैं तो स्प्रे के ड्रॉपलेट्स पत्ती की ऊपरी सरफेस में पड़ते हैं, तो ये पत्तियों में से एब्जॉर्ब होकर पत्ती की पिछली भाग में आ जाते हैं, ताकि उसकी पीछे में जो भी कीट छुपे हुए, माइट्स छुपे हुए, उनके ऊपर कंट्रोल मिल सके। इसी वजह से इस टेक्निकल के हमें माइट्स एवं रसचूसक कीटों के लिए अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। आगे बढ़ते हैं और जानते हैं ये जो Abacin प्रोडक्ट है कौन कौन से माइट्स एवं रसचूसक कीटों के ऊपर काम करता है। तो दोस्तों, ये red spider mite, Two spotted spider mite, उनकी इमेज आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, यूरोपियन रेड माइट, साथ ही साथ दोस्तों येलो माइट जैसे कुछ माइट्स की प्रजातियां होती है उनके ऊपर काफ़ी अच्छे तरीके से इसका नियंत्रण देखने को मिल जाता है। और सकिंग पेस्ट की बात करते हैं तो दोस्तों यह थ्रिप्स के ऊपर काफ़ी अच्छे तरीके से नियंत्रण देता है। जो अंगूर अनार की खेती करते हैं उन किसानों को तो पता है, वो अक्सर इस मकड़ीनाशक का प्रयोग करते हैं। थ्रिप्स के ऊपर बहुत ही शानदार रिजल्ट इस मकड़ीनाशक के हैं। साथ ही साथ एपिड, जैसिड और लिप माइनर के ऊपर भी कुछ इसके रिजल्ट देखे गए हैं, तो अच्छे रिजल्ट है सकिंग पेस्ट के ऊपर। इतने कुछ कीट है उनके ऊपर काफ़ी अच्छे तरीके से यह नियंत्रण देता है। किसान भाइयों, अगर आपको इस मकड़ीनाशक के अच्छे रिजल्ट पाने हैं तो आपको क्या करना होगा कि मकड़ियों एवं कीटों की प्रारंभिक अवस्था होती है, यानी अंडों की जो स्टेज होती है, उस दौरान ही आपको इस मकड़ीनाशक का वहाँ पे प्रयोग करना होता है और उसके बाद लगातार इसका ही सेकंड स्प्रे आपको देना होता है और तीसरे स्प्रे में आप अन्य जो मकड़ीनाशक है वो डाल सकते हो, लेकिन लगातार दो स्प्रे आपको इस मकड़ीनाशक के देने हैं ताकि अच्छी तरीके से वहाँ पे मकड़ियों के ऊपर कंट्रोल रहे। तो आप जब शुरुआती अवस्था हो कीटों की तभी आप इसे डाल दीजिएगा। और फसलों की बात करें तो दोस्तों इसे आप टमाटर हो गई, मिर्च हो गई, भिंडी, बैंगन, शिमला मिर्च हो गई, सेम हो गई, बीन्स हो गई, रोज़ हो गई, जैसे फसलों में आपको अगर मकड़ियों की समस्या आ रही है, सकिंग पेस्ट की समस्या आ रही है, थ्रिप्स वगैरह की, तो आप अवश्य इसको हर एक फसल में डाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। स्टेज की बात करें यानी कौन सी स्टेज में एप्लीकेशन करना चाहिए और कौन सी स्टेज में एप्लीकेशन नहीं करना चाहिए, तो दोस्तों आपको फसल की फ्लावरिंग स्टेज में एप्लीकेशन नहीं करना चाहिए। फ्लावर ड्रॉपिंग वगैरह नहीं करता, लेकिन पॉलिनेशन के लिए जो मित्र कीट होते हैं उनके लिए सेफ नहीं है।
तो इसी वजह से अगर पॉलिनेशन के लिए आपको मित्र कीटों की ज़रूरत लगती है तो ऐसे सिचुएशन में फ्लावरिंग में आप इस्तेमाल ना करें, बाकी किसी भी स्टेज में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, कोई टेंशन नहीं। और कॉम्बिनेशन की बात करें तो अन्य कीटनाशकों एवं फफूंदनाशक टॉनिकों के साथ ये चल जाता है। सिर्फ आपको सल्फर, कॉपर, एलिएट, बोर्डेक्स मिक्सचर और जो अल्कलाइन सॉल्यूशन होते हैं उनके साथ कॉम्बिनेशन नहीं करना है। इसके बाद रेन फास्टनेस के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों ये जो टेक्निकल है अबामेक्टिन, इसके छिड़काव के आधे घंटे के अंदर अंदर ये पत्तियों में एंटर करता है, क्योंकि इसमें स्ट्रॉन्ग ट्रांसलेमिनर एक्शन है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, तो इतने जल्दी ये पत्तियों में एंटर कर देता है। लेकिन रेन फास्टनेस आपको दो घंटे का मिल जाता है, यानी छिड़काव के बाद दो घंटे बाद बारिश भी आ जाए तो भी इसके 80 से 90 प्रतिशत आपको रिजल्ट वहाँ पे मिल जाते हैं। और गर्मी हो या फिर बरसात हो, इसके ऊपर कोई भी असर नहीं करता, कोई भी मौसम में आपको ये अच्छे रिजल्ट वहाँ पे देता है। इवन आपकी 40 से 45 डिग्री सेल्सियस में भी इसके अच्छे रिजल्ट पाए गए हैं, तो आप बिंदास इसका प्रयोग हम आपकी फसल में कर सकते हो। रिजल्ट टाइम की बात करते हैं, यानी कितने दिनों तक काम करता है, तो दोस्तों लगभग 15 से 20 दिनों तक अच्छे रिजल्ट हमें मिल जाते हैं। और डोज की बात करें तो दोस्तों इस मकड़ी नाशक को आपको डेढ़ सौ एम एल प्रति एकड़ की दर से स्प्रे करना है 150 से 200 लीटर पानी में। डोज ध्यान रखिएगा, इतना ही डोज आप अगर आपको अच्छे रिजल्ट पाने हैं तो डेढ़ सौ एम एल लेना है। बहुत सारे किसान भाई क्या करते हैं, सौ एम एल से प्रयोग करते हैं, लेकिन अगर आपको अच्छे रिजल्ट पाने हैं तो डेढ़ सौ एम एल प्रति एकड़ 150 से 200 लीटर पानी में आपको प्रयोग करना चाहिए। और अगर आपका पंप हो तो पंप 15 लीटर का हो तो ऐसे सिचुएशन में 13 से 15 एम एल आप प्रयोग कर सकते हो। इसकी पैकिंग 100, 250, 500, 1 लीटर जैसी पैकिंग में अवेलेबल है और इसकी 100 एम एल की कीमत लगभग 600 के समथिंग मार्केट में मिल जाएगी। तो ये रही Abacin इस मकड़ी नाशक की पूरी डिटेल जानकारी। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और इस चैनल के माध्यम से कुछ हमको लाभ होता हो, बेनिफिट्स होता हो तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक भी शेयर करेगा। चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आगे ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय जवान जय किसान, धन्यवाद।